उत्रपरदेश के रामपूर की टांडा तहसील शेदर में आस्वास्त विभाग की टीम ने फरजी हस्पतालों पर बड़ी कारवाई करते हुए छापा मारा जिससे फरजी हस्पताल संचालकों में हरकम मची और कुछ फरजी संचालक होस्पीटल को बंद करके भाग गए जिससे मोके पर तीन हस्पतालों को चेकिंग के दुरान फरजी दस्ताविजों के कारण सीज किया गया चेकिंग के दौरान इन तीन हस्पतालों में मोके पर कोई भी मौजूद नहीं पाया गया वहीं मोका पाकर तीन हस्पतालों के संचालक भाग खड़े हुए वहीं नोडल अधिकारी ने बताये कि इन फर्जी हस्पताल के खिलाफ कारवाई आगे भी चलती रहेगी वहीं स्वासे विभाग के नोडल अधिकारी देवेश चोधरी ने बताये कि एक हस्पताल की शिकायत इदिली हॉस्पिटल के नाम से है चल रहा था वहाँ पर जब निरिक्षन किया गया तो वहाँ पर कोई भी साक्षी नहीं मिल पाया अस्पताल में फरजी तरीके से चल रहे डिस्पेंसरी और कैबिन को सीज किया गया है दूसरा मेडिकल स्टोर की आड में अस्पताल चलाय जा रहा है उससे भी कारवाई कर सीज किया जाएगा साथ ही तीसरे फरजी अस्पताल में भी डॉक्टर्स का चैंबर सीज किया गया और उनके खिलाफ कानूनी कारवाई की जा रही है वही टांडा शेत्र में स्वास्त विभाग की टीम के चाप इमारी से हड कम मज गया साथ ही नोडल अधिकारी ने बताया कि जो भी गयर कानूनी अस्पताल फरजी तरीके से चल रहे हैं उन्हें बंद करवाया जाएगा साथ ही उनके खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी वहीं यह चेकिंग अभियान आगे भी चलता रहेगा कितने दिन होगा आपको कौन टेटमेंट करदा आपका क्या नाम है उनका सर त게श्प разм did you कि एग अद यह यह एक की तो शिकैब थी को देली करके होस्पिटल ठाएक टाड़नय में लालप रुड कर तो वहां ने क्रिश्चिन किया गया, वहां हमें कोई मुझूद नहीं पाया गया, ना ही हमें कोई डोकुमेंट शोग करें किसी ने, तो वहां हमने एक डिस्पेंसरी और एक उसका रूम, वो दोनों सीज कर दिये, उसके बाद एक कोई डॉक्टर अन्वर अली करके थे, तो वहां उसका डॉक्टर का चैंबर सीज़ गया है, तो ये क्या फर्जी तरीके से चल लेते गया, फर्जी तरीके से तो दो चल रहे थे, तीसरे का एक रेजिस्ट्रेशन था, सर अभी भी टाड़े तहसिल में या स्वार में कुछ ऐसे फर्जी अस्पताल है, जो कही ना कही अरवी जो की मरीजो की लगतार जान दे रहे हैं, उनकी खलाब क्या करवे पर रहे हैं? उनकी खलाब क्या करवे चली रहे हैं, और आगी भी चलते रहेगी? जोटी गार्ण वेली एकन को खिलिक कर हुमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद